आज ऑपरेशन कर देंगे शैल, should, will और would का। चलो देखते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, modal है, मैंने कल शुरू करवाए थे, आज आगे बढ़ाते हैं इनको। कल can could मैंने can could may might का करवाया था। तीन दोनों का क्या कह रहा है, shall is use in the first person and will in all persons to express future plan या प्योर फ्यूचर, मतलब फ्यूचर को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है, फर्स्ट पर्सन आई और वी के साथ हम शैल लगाते हैं और बाकी जो पर्सन बच गए उनके साथ will लगाते हैं, will लगाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। Today I we, today I या we shall is less common than I we will, ठीक है। आई और वी के साथ आजकल जो शैल है ना वो मतलब कम यूज़ किया जाता है, बाकी सब आजकल आई और वी के साथ will use करते हैं कोलोक्वियल लैंग्वेज में, ठीक है। अगर इसको सिंटैक्टिकली देखा जाए, ग्रामरली इनको कई बार पूछ लेते हैं तो ये रॉन्ग हो जाता है कई बार, लेकिन हम उसी डीप में जाएंगे आज। देखो, I shall, I shall will be twenty five next birthday, ये कह रहा है कि अगला जब बर्थडे होगा ना तो मैं पच्चीस साल का हो जाऊंगा, तो I will be और शैल बी दोनों ठीक है। We will need the money on fifteenth, तो शैल क्या है, शैल वो, वो हल्के रूप में प्रयोग होता है, ठीक है, जहाँ पर सेंटेंस की इंटेंसिटी कम होती है वहाँ पर शैल वरना will use करेंगे। We will need the money, भाई पंद्रह को हमें मनी चाहिए तो हमें ज़रूरत पड़ेगी, ये तो पड़ेगी भाई, ज़रूरत पड़ेगी। When shall we see you again, when shall we see you again, तो यहाँ पर मिलने के लिए कोई खास वो प्रोग्राम की बात नहीं, मिलना ही तो है, तो यहाँ पे शैल यूज़ कर लेंगे। और ये वैसे भी इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव में हम शैल यूज़ करेंगे। टुमारो will be Sunday, कल संडे होगा तो ये निश्चित है भाई, संडे तो होगा ही, शैल भी नहीं आएगा यहाँ पे, will भी आएगा। You will see that I am right, तुम देखोगे कि मैं सही हूँ, तुम्हें पता लगेगा कि मैं सही हूँ, तो you will, you shall see नहीं, नहीं आएगा, यू के साथ तो वैसे will he आता है, ठीक है, कॉमन सी बात है। इन प्रेजेंट डे english, आजकल english में however there is a growing tendency, आजकल एक टेंडेंसी है, ग्रोइंग टेंडेंसी है, बढ़ती हुई एक टेंडेंसी, एक फैशन सा है, use will in all person, की सभी पर्सन के साथ will use करते हैं, ठीक है। अगर सभी पर्सन के साथ हम will use करेंगे तो गलत नहीं होगा। तीन सौ दस का क्या कह रहा है देखो, shall is sometime use in the second and third person, second, second और थर्ड पर्सन के साथ हम शैल यूज करते हैं कब, जब एक्सप्रेस करा, क्या एक्सप्रेस करें वो, कमांड, प्रॉमिस, थ्रेट। एक नंबर के रूल बताए जा रहे हैं, इंडिया में शायद ही किसी क्लास में ऐसे रूल बताए जाएंगे, इसी तरह समझाए जाएंगे, मुझे नहीं लगता, क्योंकि हमने भी बहुत सारी क्लासेस देखी है पहले, नहीं समझाते, मैं समझाता हूँ आपको। कोई भी आपको डाउट मिले नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना। Jordar english अपना चैनल का नाम है, Jordar english। अगर टेलीग्राम पे आना है तो english with Pankaj sir.
ठीक है, मेरा यूट्यूब चैनल देखा जा रहा है अपने इंडिया में, इंडिया में सबसे ज़्यादा हरियाणा में, उसके बाद अपने पड़ोसी देश है अपने बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, ठीक है, श्रीलंका, इनमें हिंदी चलती है, तो हिंदी में मैं बना रहा हूँ तो सब जगह देखा जा रहा है। शैल कभी कभी सेकंड और थर्ड पर्सन में कमांड, प्रोमिस, थ्रेट में यूज़ किया जाता है। He shall not enter my house again, command दी जा रही है कि वह मेरे घर में दोबारा दाखिल नहीं होगा, ही शैल नॉट आएगा, will not नहीं आएगा। You shall have a holiday tomorrow, ये प्रोमिस है, दूसरे से प्रोमिस किया जा रहा है कि कल तुम, कल तुम छुट्टी पे रहोगे, you shall have it, कल तुम्हें छुट्टी मिलेगी, तो प्रोमिस है। You shall be punish for this, इसके लिए तुम्हें पनिशमेंट मिलेगा, थ्रेट है तो शैल आएगा। ठीक है, सभी में शैल यूज करेंगे सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ। होप समझ में आ गया होगा। 311 का क्या कह रहा है देखो, ये question with shall I we are use to ask the will of the person address. देखो ये कह रहा है कि शैल के साथ हम क्वेश्चन बनाते हैं, शैल आई शैल वी, तो हम अगले की विल पूछते हैं, हम अगले की इच्छा पूछते हैं। किसी की इच्छा को पता करने के लिए हम shall we shall I use करते हैं। Shall I open the door, इसमें ये पूछ रहा है अगले की विल ही तो पता कर रहा है, अगले की विल ही तो पता कर रहा है, क्या मैं दरवाज़ा खोल दूं? Do you want me to open it, मतलब आप चाहते हो कि मैं दरवाज़ा खोलूं, तो ये विल दूसरे की इच्छा जागर मतलब उसकी पूछी जा रही है। Which pen shall I buy, कौन सा पेन मैं खरीदूं, तो what is your advice, आपकी क्या एडवाइस है। वेयर शैल वी गो, हम कहाँ चले, मतलब आपका क्या सजेशन है, तो इसमें शैल यूज होता है। Will is use to express volition में, वोलिशन का मतलब क्या होता है, खुद की मर्जी, खुद की मर्जी, ठीक है। तो वोलिशन इसमें कैसे यूज होगा, देखो I will, I am willing to, I will carry your books, मैं आपकी बुक्स कैरी करूँगा, मतलब ये मेरी इच्छा है, I am willing है, विलिंग का मतलब इच्छा होना होता है। I will try to do better next time, अगले समय में अच्छा प्रयास करने की कोशिश करूँगा, प्रोमिस टू है, ठीक है। I will, I am determined, मैं डिटरमिंड हूँ। सक्सेस और डाई इन द अटेम्प्ट, तो इसमें वोलिशन में will, will use होता है। In the last example above, ये लास्ट एग्जाम्पल बताया, will is strong stressed, यहाँ पर स्ट्रेस किया गया है कि डिटर्मिनेशन जहाँ पर भी आ जाए तो विल लगा दो, बस चिंता खत्म। करेक्टरिस्टिक हैबिट, जो हैबिट है वह विशेषताएं हैं, जन्मजात हैं, उनके लिए विल आता है। He will talk about nothing but films, वह, वह सिर्फ, वह सिर्फ फिल्म्स की बात, बात करेगा और कुछ बात नहीं करेगा, तो इसमें विल आएगा क्योंकि यह उसकी करेक्टरिस्टिक हैबिट है। She will sit for hours listening to the wireless, ठीक है, वायरलेस सुनने के लिए घंटों तक बैठेगी, तो इसमें विल आता है।
ये, ये देखो अजम्पशन और प्रोबेबिलिटी, अजम्पशन एंड प्रोबेबिलिटी एक ही बात है, मतलब हम अनुमान लगाएँ, संभावना। This will be the book you want I suppose, भाई मैं सपोज करता हूँ, मेरा मानना है कि यह वही बुक है जो आप खरीदोगे। This will be the book. That will be the postman I think, मैं सोचता हूँ कि वह पोस्टमैन होगा, तो यहाँ पे विल आता है। अगर हम अजम्पशन करें, अनुमान लगाएँ, अनुमान, ये अजम्पशन है। Will you indicates an invitation और ए रिक्वेस्ट। अब यहाँ पर हम will use करेंगे और उसे क्वेश्चन बनाएँगे, इंटरोगेशन बनाएँगे, तो क्या इंडिकेट करेगा, इनविटेशन या request. Will you have tea, तो इनवाइट तो कर रहे हैं टी पीने के लिए, तो यहाँ पे will you आएगा। Will you lend me your scooter, क्या मेरा स्कूटर आप उधार देंगे, तो इसमें रिक्वेस्ट की जा रही है, ठीक है। तो इनविटेशन या फिर रिक्वेस्ट दोनों के लिए will you आता है, will you. Should and, uh, should and would are use as the past equivalent of shall and will. Shall और will का जो, uh, shall और will का पास्ट क्या है, should और would, ये यूज, यूज होते हैं। जैसे may का पास्ट might बताया था मैंने और can का could बताया था। तो इसमें क्या बताया गया है, देखो एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। I expected that I should more often would get a first class, तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि I should get a, a first class, तो मोर ऑफन would प्रयोग होता है। अगर, अगर चाहिए के अर्थ में है तो should आएगा वरना would आएगा, सीधी सी बात है। He said he would be 25 next birthday, यहाँ पे सेड आ गया, would कर देंगे, will नहीं आएगा। यहाँ पे सेड आ गया, would कर देंगे, ठीक है। She would sit for hours listening to the wireless, past habit है, पर प्रेजेंट हैबिट होगी तो will आएगा, ठीक है। पास्ट है तो would कर दिया, और पास्ट हैबिट के लिए हमेशा ही would आता है। Should is use in all person to express duty और ऑब्लिगेशन। भाई ड्यूटी है और ऑब्लिगेशन है, उत्तरदायित्व है या कर्तव्य है, उसके लिए तो should आता है ना। We should obey the laws, कानून का पालन करना चाहिए, प्रॉमिस पूरा करना चाहिए, पेरेंट्स का ओबे करना चाहिए, कोई नई बात नहीं है। In clause of condition should is use to express a supposition on that may not be true. भाई should है वो सपोजिशन में आएगा, यह ट्रू नहीं हो सकता, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, उसमें एक should प्रयोग होगा। देखो if it should rain they will come, अगर बरसात होती है तो वो आएँगे। If it should rain they will not come, मतलब बरसात होती है तो they will not come, वो नहीं आएँगे। If he should see me here he will be annoyed, अगर वह मुझे वहाँ देखेगा तो वह अनॉय हो जाएगा। तो यहाँ पे सपोजिशन है, सपोजिशन है, अगर ऐसा होगा, ठीक है, अगर ऐसा होगा तो इफ़ इट रेन भी ठीक है, इफ़, इफ ही सीज मी भी ठीक है, इफ़ इट रेन्स भी ठीक है, इफ़ ही सीज मी भी ठीक है। यहाँ पे should हटाएँगे तो रेन्स आ जाएगा, सीज आ जाएगा, लेकिन modal लगाएँगे should तो एस हट जाएगा, क्योंकि modal के बाद बेस फॉर्म आती है।
ये क्या कहता है 317 का देखो, should and would are use also in the example below. I should like you to help her, तो लाइक टू के साथ तो would और should दोनों यूज होते हैं, तो यहाँ पर would ज़्यादा है। पोलाइट फॉर्म ऑफ वांट है, वांट की जो पोलाइट फॉर्म है उसको हम would से, would और should से इंगित करते हैं। Would you lend me your scooter please, तो would you तो आता है कि is more polite than will you, will you से ज़्यादा पोलाइट करेंगे तो would you आएगा, would you, और लाइक टू आ जाए तो उसमें तो would you आता ही है। You should have been more careful, तुम्हें ज़्यादा केयरफुल होना चाहिए था लेकिन तुम हुए नहीं, काम हुआ नहीं, तो obligation that was not fulfilled, ये आपका उत्तरदायित्व था केयरफुल होने का, लेकिन अब हुए नहीं, तो should have been आएगा। He should be in the library now, express probability, यह प्रोबेबिलिटी दिखाता है, मतलब वह अब लाइब्रेरी में होना चाहिए, तो यह प्रोबेबिलिटी है भाई, पक्का नहीं पता, होना चाहिए, तो he should be in the library now, should be. I wish you would not chatter so much, would after wish express a strong desire, अगर would आ रहा है विश के बाद, ये विश है आई विश, और उसके बाद would यूज हो रहा है दूसरे क्लास में, आई विश एक क्लास है, ये दूसरी क्लास है, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग डिजायर दिखाएगा। मेरी ये डिज़ायर है, मैं विश करता हूँ, ये मेरी कामना है कि you would not chatter so much, तुम ज़्यादा बात नहीं करोगे, ऐसे यूज होते हैं देखो ये। तो होप आपको आज समझ में आया होगा, अगली क्लास में हम और बात करेंगे। Thank you.